PENSION धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी, PENSION को लेकर हुआ अचानक बड़ा फैसला, सभी PENSION धारकों का अब होगा इंतजार खत्म। फाइनल PENSION बढ़ोतरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट का आदेश जारी। अब आपको मिनिमम PENSION higher pension में नए बदलाव देखने को मिलेंगे, जिसका सीधा फायदा PENSION धारकों को होगा।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 PENSION धारकों की EPS PENSION को लेकर अभी अभी की पाँच मिनट पहले की बड़ी खबर, EPS PENSION को अब मिल सकती हैं बड़ी खुशखबरी। इस बार इतनी बढ़ जाएगी आपकी PENSION। तो मिनिमम PENSION की बढ़ोतरी को लेकर अभी अभी की बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि EPFO के सब्सक्राइबर PENSION धारक उनकी PENSION की बढ़ोतरी की टेंशन होगी खत्म। अब इतनी बढ़ जाएगी PENSION, तो एक हज़ार रुपये की जो PENSION मिलती है उसे बढ़ा करके कितना अब किया जाएगा और साथ में आपको अन्य लाभ कौन कौन से मिलेंगे,
नए फैसले के तहत रिटायरमेंट के आखिरी साल की सैलरी के आधार पर PENSION मिलेगी। इससे निजी क्षेत्र के कर्मचारियों की PENSION में कई गुना बढ़त हो जाएगी। नए फैसले के बाद कर्मचारी को पूरी सैलरी के हिसाब से PENSION देनी होगी।
कौन कौन सी चार PENSION की मांगों पर मोहर लगे, अब कितनी आपको PENSION मिलेगी, तो सारी जानकारी को वीडियो में विस्तार से जानेंगे। EPS, OPS, DA arrear को लेकर आ चुका है फाइनली बहुत बड़ा फैसला। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का आपकी EPS PENSION को लेकर अभी अभी का बहुत बड़ा शानदार सौगात बताया जा रहा है। जो EPS 95 PENSION धारक उनको उनकी मिनिमम PENSION की बढ़ोतरी को लेकर कर्मचारी PENSION धारक PENSION की बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे थे कि उनकी PENSION की बढ़ोतरी कब की जाएगी, कितनी की जाएगी। तो आप सभी पेंशनर्स की चार सूत्रीय मांगों को लेकर हुआ बहुत बड़ा फैसला। आपकी चार सूत्रीय पेंशनर्स की मांगों पर लगी वित्त मंत्रालय की मोहर। तो यहाँ पर इस तरह की भी जानकारी आ रही है। तो आपको PENSION एक हज़ार रुपये की जगह सात हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी या फिर पंद्रह हज़ार रुपये का मूल वेतन से बढ़ा करके क्या आपका पच्चीस हज़ार रुपये का मूल वेतन लागू किया जाएगा, उसके बारे में ताज़ा रिपोर्ट आ रही है, उसको भी जानेंगे। तो यहाँ पर आप अगर PENSION धारक के EPS के तो वीडियो बिल्कुल ही ध्यान से देखते रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दे ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिले। EPS की PENSION की बढ़ोतरी की सारी सच्चाई आ चुकी है सामने। नया PENSION और नया नियम को लेकर यहाँ पर जानकारी बताई जा रही है कि EPS PENSION धारक उनको अब नया PENSION कितना मिलेगा और साथ में नए नियम कौन कौन से लागू होंगे और पहले और बाद में अब PENSION कितनी मिलेगी। तो PENSION की बढ़ोतरी को लेकर लिस्ट बताई जा रही है कि जारी हो चुकी है, उस लिस्ट के अनुसार आपको PENSION मिलेगी। तो यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर नौ हज़ार रुपये की आपको PENSION अब मिलेगी। तो सारी सच्चाई सामने आ चुकी है। यहाँ पर दो बहुत बड़ी महत्वपूर्ण अपडेट मिली है जो EPS 95 PENSION धारक उनके लिए, जो वर्तमान में अठहत्तर लाख PENSION धारक वो भी माने जा रहे हैं। तो यहाँ पर सभी PENSION धारक उनके लिए कैबिनेट की बैठक से बहुत बड़ा ऐलान बताया जा रहा है कि मिनिमम PENSION की राशि जो एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये के साथ में मेडिकल का लाभ देने को लेकर लंबी चर्चा हुई, जिसके बाद केंद्र सरकार ने PENSION धारकों की PENSION की बढ़ोतरी को लेकर जारी किया चौंकाने वाला फैसला। यहाँ पर मिनिमम PENSION की बढ़ोतरी को लेकर महत्वपूर्ण जानकारी बताई जा रही है कि कैबिनेट की बैठक से हुआ PENSION धारकों के हक में बड़ा फैसला। अब PENSION धारकों की बल्ले बल्ले होने वाले, क्योंकि अभी अभी पाँच मिनट पहले ही मोदी सरकार का कैबिनेट की बैठक से बहुत बड़ा ऐलान बताया जा रहा है, जिसमें कि आपकी चार सूत्रीय मांगों पर लगी मोहर। अब EPS PENSION जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उसे बढ़ाकर के अब सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाएगा। साथ में आपको DA मिलेगा, यानी कि डीएनएस अलाउंस का भी फायदा मिलेगा।
साथ में बुज़ुर्ग PENSION धारक उनको मेडिकल का लाभ यानी कि मिलेगा, तो मेडिकल सुविधा को लेकर भी यहाँ पर ज़िक्र किया गया है। तो अठहत्तर लाख PENSION धारक वो PENSION की बढ़ोतरी को लेकर जिस बड़ी खुशखबरी का इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए यहाँ पर शानदार सौगात जारी हो चुकी है। पिचहत्तर लाख PENSION धारक उनके लिए अर्जेंट अपडेट होने वाली, तो PENSION की बढ़ोतरी को लेकर इस तरह की बहुत बड़ी अपडेट मिली है। PENSIONERS को मिल सकती है बड़ी खुशखबरी। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO जल्द इस PENSION के लिमिट को लेकर करने वाला है बहुत बड़ा फैसला। शानदार सौगात PENSION धारकों को मिलेगी। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने इस योजना के सदस्यों को बड़ी सौगात देने की तैयारी कर ली है। खबर इस तरह की आ रही है कि सरकार न्यूनतम PENSION की राशि बढ़ाने की दिशा में काम कर रही है और यहाँ पर EPS की PENSION की बढ़ोतरी की जा सकती है। उम्मीद है कि कर्मचारी PENSION योजना में जो मासिक आपकी मिनिमम PENSION की राशि है उसे एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके नौ हज़ार रुपये किया जा सकता है। साथ में आपको डीए भी मिलेगा। तो यहाँ पर नौ हज़ार प्लस डी की PENSION को लेकर भी मांग की गई और सात हज़ार पाँच सौ प्लस डी की PENSION को लेकर भी PENSION की मांग जारी है। तो अब सरकार इसको लेकर क्या आखिरी कदम उठाएगी और सरकार ने यानी कि PENSION धारकों को आश्वासन दे दिया कि आपकी PENSION धारक उनकी प्रमुख मांगों को लेकर सरकार विचार विमर्श करेगी। श्रम एवं रोज़गार मंत्री मनसुख मांडविया ने यहाँ पर PENSION धारकों को शानदार सौगात देते हुए बहुत बड़ी उनके लिए खुशखबरी जारी की है। तो यहाँ पर बा, बात करें मार्च 2021 के संसद की जो स्थायी समिति ने भी PENSION धारकों की PENSION की बढ़ोतरी को लेकर सुझाव दिया था। इस बार फिर से PENSION धारक है उनकी बल्ले बल्ले होने वाली, क्योंकि संसद की स्थायी समिति फिर से PENSION धारकों की PENSION को लेकर बड़ा कदम उठाने की तैयारी में। साथ ही EPFO ने आपकी PENSION के वेतन लिमिट को लेकर भी महत्वपूर्ण सर्कुलर जारी किया है, जिसमें कहा गया कि मूल वेतन है उसमें बढ़ोतरी की जा सकती है। अब कितनी की जाएगी अभी इसका आंकड़ा भी कंफर्म नहीं हुआ है। तो यहाँ पर मिनिमम PENSION यहाँ पर संसदीय समिति ने तीन हज़ार रुपये करने को लेकर कहा था। हालाँकि PENSION धारकों की यह मांग बनी हुई है कि कम से कम नौ हज़ार रुपये PENSION किया जाना चाहिए। अब तक पाँच राज्यों के हाईकोर्ट भी इसके पक्ष में यानी कि PENSION धारक उनको साथ दे चुका है, यानी कि हाईकोर्ट भी EPS PENSION फंड को लेकर यानी कि मौलिक अधिकार घोषित कर चुके हैं। तो यहाँ पर PENSION धारक उनको एक बार फिर से यहाँ पर शानदार सौगात कहे तो मिलने वाली है। यहाँ पर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के तहत पीएफ पाने वाले सभी लोग EPS PENSION के तहत आते हैं। उनको अट्ठावन साल की उम्र के बाद जब वे रिटायर्ड होते हैं तो उन्हें मिनिमम PENSION वर्तमान में बात करें तो एक हज़ार रुपये की प्रतिमा दी जाती है, वो बहुत ही कम है। हालाँकि इसके लिए जरूरी है कि कर्मचारी को कम से कम दस साल की नौकरी करनी हो तो भी आप इसमें फायदा ले सकते हैं। अगर किसी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को उस PENSION का लाभ होता है मिलने का, यानी कि तो EPS खाते में कैसे जमा होता है पैसा, तो यहाँ पर बेसिक प्लस सैलरी आपका होता है, उसके साथ डीए और बारह फीसदी हिस्सा जो कि PENSION फंड में खाते में जमा किया जाता है। वही नियोक्ता कंपनी इतनी ही रकम आपके प्रोविडेंट फंड में यानी कि खाते में डालते तो तीन पॉइंट सात फीसदी EPF में और आठ पॉइंट तैंतीस फीसदी कर्मचारी PENSION योजना में जमा किया जाता है। लेकिन हर महीने बारह सौ पचास रुपये की सीमा है। दरअसल कर्मचारी PENSION योजना में EPS PENSION का वेतन लिमिट पंद्रह हजार रुपये जैसे कि अब बढ़ाने को लेकर यानी कि जानकारी आ रही है। कैलकुलेट इस तरह के यानी कि किया जा सकता है कि पच्चीस हजार रुपये का मूल वेतन भी लागू किया जा सकता है। हालाँकि इसी कैंपिंग यानी कि पंद्रह हजार रुपये की वेतन लिमिट हटाने की लंबे समय से मांग चली आ रही है, तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट से भी फैसला लेकर यानी कि जो PENSION धारकों की सुनवाई चली है। लेकिन यहाँ पर PENSION धारकों की PENSION को लेकर EPFO ने चौंकाने वाला कहे तो रात भर सर्कुलर जारी किया है कि उनकी PENSION की राशि में वेतन लिमिट की बढ़ोतरी की जा सकती है, इसको लेकर काम जारी है।
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के retired enforcement officer Bhanu Pratap Sharma के मुताबिक अगर बात करें तो उसके खाते में दो स्थिति में एक मुश्त पैसा निकाला जा सकता है। तो ईपीएफ नियमों के मुताबिक अगर नौकरी छोड़ने से पहले सर्विस की हिस्ट्री दस साल से कम है या फिर नौकरी अट्ठावन साल का हो गया तो पहले भी वो अपना PENSION फंड का पैसा एक मुश्त निकाल सकता है। अगर आपकी उम्र अट्ठावन साल है तो एक मुश्त रकम निकालने के बजाय कर्मचारी PENSION योजना में स्कीम सर्टिफिकेट लेने का विकल्प भी है। वही रकम सर्टिफिकेट तभी लिया जा सकता है जब कर्मचारी ने किसी दूसरी संस्था में नौकरी ज्वाइन कर ली है। तो यह सर्विस हिस्ट्री दस साल से ज़्यादा है तो ऐसे स्थिति में स्कीम सर्टिफिकेट आपको स्कीम में जारी किया जाता है। बात करें आपकी ओपीएस को लेकर अगली बड़ी अपडेट आ रही कि पुरानी PENSION स्कीम बहाल को लेकर दो अगस्त को यानी कि सड़कों पर उतरे थे, यानी कि PENSION धारक उन्होंने फिर से यानी कि आंदोलन को शुरू किया था, लेकिन केंद्र सरकार के द्वारा फिर से PENSION धारकों को आश्वासन दिया था। उसके बाद कर्मचारी संगठन ने अपने आंदोलन को वापस लिया था। यहाँ पर PENSION धारकों ने अपना यानी कि PENSION धारकों की प्रमुख मांगों को लेकर सरकार से यानी कि मांग को लेकर उन्होंने आंदोलन शुरू किया था, लेकिन सरकार के आश्वासन के बाद यहाँ पर आंदोलन को फिर से यानी कि बंद कर दिया, क्योंकि PENSION धारकों की अब इस तरह की मांगे जो की जा रही है सरकार के द्वारा कि मिनिमम PENSION की राशि में इजाफा किया जाए। तो ऐसे में यहाँ पर आपको बता दें कि आप सभी की PENSION धारकों की प्रमुख मांगों को लेकर श्रम रोजगार मंत्री यानी की बात करें मनसुख मांडविया के साथ PENSION धारक के कर्मचारी संगठन उनके साथ मुलाकात हुई। उसके बाद उनको बहुत बड़ा इनके आश्वासन मिला था। उसके बाद PENSION धारकों ने इस आंदोलन को वापस ले लिया। अब सरकार सब उम्मीद है PENSION धारकों की और आश्वासन भी PENSION धारकों को मिला है कि उनकी PENSION की राशि में सरकार इजाफा करने को लेकर विचार करेगी। तो अगर आपका इजाफा होता है तो PENSION धारकों को एक बेहतर जीवन जीने लायक PENSION मिलेगी और इसी को लेकर PENSION धारक इंतजार करें तो उनको यहाँ पर शानदार सौगात जल्द मिलने वाली है। और वैसे में EPS मिनिमम PENSION की बढ़ोतरी को लेकर एनएसए के अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत की भी मुलाकात हुई। उन्होंने भी कहा कि सरकार उनकी जायज मांगे उनको जल्द से जल्द पूरा करे। तो यहाँ पर नया PENSION होगा आपका जो अब लागू होने वाला जल्द और नए नियम भी आपका यानी कि वेतन लिमिट में बढ़ोतरी की जा सकती है। तो इस तरह की आपकी EPS PENSION को लेकर आज दिन भर की ताज़ा अपडेट होने वाली है। बात करें ओपीएस का मुद्दे को, ओपीएस के बहाल करने को लेकर सरकार ने साफ तौर पर मनाही किया है, लेकिन एनपीएस के जो PENSION धारक वो चाहते हैं कि सरकार कम से कम यानी कि जो उनकी अंतिम मूल वेतन उनका पचास परसेंट PENSION के रूप में दे, चाहे एनपीएस सरकार संशोधन करे ना करे, लेकिन उनके लिए ओपीएस जरूरी है। ओपीएस सरकार बहाल करे, लेकिन सरकार ने ओपीएस की बहाली से मना किया। तो फिलहाल इस तरह की आपके लिए ताज़ा अपडेट होने वाली है।